नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है और चंद्र ग्रहण का सही समय सूतक काल तथा चंद्र ग्रहण हो या सूर्य ग्रहण, ये मानव यानी व्यक्ति के जीवन पर काफ़ी दुष्परिणाम अवश्य डालते हैं और कोई भी ग्रहण है इसे ज्योतिष शास्त्र में काफ़ी अशुभ माना गया है। ऐसे में साल 2020 में लगने वाला यह चंद्र ग्रहण आपके जीवन पर क्या प्रभाव डाल सकता है तथा चंद्रग्रहण के दौरान आपको कौन सी क्रियाओं को करना आवश्यक होंगे, चंद्रग्रहण का सही समय सूतक काल तथा इस दौरान बरती जाने वाली महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में आपको बताएंगे। इसके साथ ही इसके दौरान आपको किए जाने वाले उन महत्वपूर्ण कार्यों के बारे में भी आपको बताएंगे जो कि आपके जीवन को काफ़ी सुखमय और काफ़ी समृद्ध बना सकता है। वैसे में वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। अगर आपको आपके शहर का सूर्य ग्रहण या चंद्रग्रहण के बारे में जानकारियाँ चाहिए तो आप अपने शहर का नाम कमेंट बॉक्स में आप लिखें, आपको हम हमारे द्वारा सही जानकारियां अवश्य देंगे। मित्रों, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, हिंदू धर्म के शास्त्रों में वर्णन मिलता है कि ग्रहण के दौरान और इसकी समाप्ति तक इसे छूना नहीं चाहिए। यही कारण है कि इस दौरान मंदिर तमाम हिंदू धार्मिक स्थलों के कपाट बंद कर दिए जाते हैं। इसके अलावा ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को इस दौरान न तो ग्रहण देखना चाहिए, न ही घर से बाहर निकलना चाहिए। तो वहीं ग्रहण के दौरान स्त्री पुरुष को शारीरिक संबंध भी नहीं मनाने चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इस दौरान आपको किसी भी बुरे कार्य को करने से काफ़ी ज़्यादा आपके जीवन में काफ़ी नकारात्मक शक्तियाँ भी हावी हो सकती हैं। चंद्रग्रहण के दौरान आपको सावधान रहने की जरूरत रहेंगी। मित्रों, आज रात ग्यारह बजकर सोलह मिनट से यह ग्रहण प्रारंभ होगा जो कि अगले दिन यानी दो बजकर बत्तीस मिनट पर यह समाप्त होगा। बताया जा रहा है कि रात बारह बजकर चौवन मिनट पर यह अपने पूर्ण स्थितियों में पूर्ण प्रभाव में देखा जा सकता है। कुल मिलाकर इस ग्रहण की कुल अवधि तीन घंटे पंद्रह मिनट की होंगी। ज्योतिष शास्त्र का मानना है कि यह ग्रहण वृश्चिक राशि तथा ज्येष्ठा नक्षत्र में लगने जा रहा है। ग्रहण का अशुभ और ग्रहण का शुभ परिणाम दोनों के दोनों आपके व्यक्तित्व के जीवन पे अवश्य पड़ता है। ऐसे में चंद्रग्रहण हो या सूर्य ग्रहण, आपको सावधान और सतर्क रहने की जरूर जरूरत रहेंगी। इसके साथ ही ग्रहण को खुली आंखों से कभी नहीं आपको देखना चाहिए। शास्त्रों में उपछाया चंद्रग्रहण न तो सूतक काल न ही किसी धार्मिक कार्यों में प्रतिबंध लगाया जाता है और इस दौरान आपको खाने पीने की मनाही होती है। सूतक काल के दौरान किसी भी तरह का शुभ कार्य करना मनाही होता है। जब भी सूतक लगता है तो उस दौरान भगवान की मूर्तियों को भी छुआ नहीं जाता है, न ही कोई पूजा उपासना की जाती है। इस दौरान मंदिर के कपाट भी बंद कर दिए जाते हैं। सूतक के समय भगवान के मंत्रों का ध्यान और मंत्रों का जाप करने से ग्रहण के अशुभ परिणाम होते हैं और व्यक्ति के जीवन में काफ़ी ज़्यादा शुभ परिणामों की प्राप्ति होती है। सूतक के समय भगवान आपकी पूजा और उपासना यानी कि आप जो मंत्रों का उच्चारण करेंगे वे भगवान तक सीधे पहुंच सकते हैं। सूतक काल में गर्भवती महिलाओं को घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण दोनों ही अशुभ माने जाते हैं, जिनका प्रभाव लंबे समय तक रहता है। और ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। चंद्र ग्रहण के दौरान बहुत से कार्य वर्जित होते हैं। कहा जाता है इस दौरान नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव काफ़ी ज़्यादा रहता है, इसलिए बहुत सारी सावधानियां बरतने की जरूरत पड़ती हैं। खासतौर पर गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के समय ज़्यादा सतर्क रहने की जरूरत रहती है, जिससे ग्रहण का बुरा प्रभाव घर में पल रहे बच्चों पर ना पड़े। ग्रहण से जुड़े कई मान्यताएं हैं। दुनिया भर में कई देशों में कई दिलचस्प लेकर मान्यताएं हैं। आपको बताना चाहेंगे कि ग्रहण को कभी भी खुली आंखों से नहीं देखना चाहिए। ग्रहण को आप ग्रहण के समय खाना पीना और कई प्रकार के शुभ कार्यों को करने की भी मनाही होती है। आप अपने जीवन में काफ़ी सुखी और समृद्ध पाना चाहते हैं तो आप महामृत्युंजय मंत्र का जाप अब अवश्य करें। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी। नमस्कार।